नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस पौधे के बारे में जानेंगे जो हमारे घर के आसपास पड़ा रहता है, लेकिन हम इसके बारे में नहीं जान पाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इसके बारे में पूरा जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बने रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। कसौदी की दवाएं बहुत ज़्यादा है। कसौदी वीर्य पुष्टि, प्रसव दुर्बलता और सुजाक, सफ़ेद दाग, नेत्र दोष और मिर्गी, पागलपन, सांस रोग, जुकाम का रोग, हिचकी, कामला, पेट के कीड़े, पेट के कीड़े, जागुर Khujli, दांत और चर्म रोग, तैतिया विष, विषैले कीड़ों, विषैलों कीड़ों का विष, बिच्छू का विष आदि की घरेलू औषधि चिकित्सा का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, इसका बहुत ज़्यादा हमारे शरीर में उपयोग है और आयुर्वेद में भी इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, वीर्य पुष्टि में कसौदी के फायदे बहुत ज़्यादा हैं। वीर्य वीर्य विकार में कसौदी के मूल तत्व के चूर्ण को एक महीना पीसकर एक से चार ग्राम की मात्रा में पाँच ग्राम शहद के साथ मिलाकर सुबह शाम एक गिलास दूध के साथ प्रयोग करने से वीर्य का पतलापन दूर हो जाता है और वीर्य पुष्टि होता है तथा धातु क्षय ठीक हो जाता है। प्रसव में कसौदी के फायदे बहुत ज़्यादा हैं। दोस्तों, महिलाओं के प्रसव के समय कसौदी के पत्रों का स्वरस का सेवन कराने से प्रसव शीघ्र और आसानी से होता है। शरीर की दुर्बलता में कसौदी के फायदे एवं सेवन है। तो दोस्तों, इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। सफ़ेद दाग क्रोड़ में कसौदी के फायदे बहुत हमारे शरीर में लाभदायक होते हैं। श्वेत कुष्ठ में कसौदी के और मूली के बीजों को समभाग लेकर दुगनी मात्रा में गंधक के साथ पीसकर लेप करने से सफ़ेद दाग में नष्ट हो जाता है। रोग नेत्र में कसौदी के फायदे एवं सेवन बहुत ही फायदेमंद होता है। नेत्र में कसौदी के ताजे पत्तों का रस आंख में एक बूंद सुबह शाम प्रयोग करने से तथा आंखों पर पत्तों को बांधने से नेत्र नेत्रलासिमा सुजाक में एक हफ्ते नेत्र रोग में आपको आराम मिलेगा। कान के रोग में कसौदी के भी बहुत ज़्यादा फायदे हैं दोस्तों। और दोस्तों, इसका बहुत मानसिक रोग, पागलपन और कफ ज्वर, श्वास रोग और बहुत इसके फ़ायदे हैं। तो दोस्तों, आप इसे अगर लेना चाहते हैं तो आपके घर के आसपास इसे मिलता होगा। पेट के कीड़े में कसौदी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं।
उदर कृमि पेट के कीड़े में कसौदी के 20 से ग्राम पत्तों को 400 ग्राम जल में पकाकर जब पानी पककर आधा चौथाई भाग बच जाए तो काढ़ा पिलाने से सूत्र कृमि तथा अन्य पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। इसके साथ उपयुक्त बहुत ज़्यादा उपयोग है। पेशाब की जलन, जलोदर, बवासीर, मलरोध और बुखार में कसौदी के फायदे हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पर आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Khujli में कसौदी के फायदे एवं सेवन से बहुत ज़्यादा हमारे शरीर में Khujli जो होती है तो इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, घाव को अगर आपको लगी है, उसमें सूजन है तो भी कसौदी के फायदे हैं, बहुत ज़्यादा है। इसके पत्तों को पीसकर ताज़े घाव पर लेप करने से आपको जो घाव है वह पूरी तरह भर जाता है और दर्द नहीं होता है। अगर आपको मकड़ी का काट ली हो, मकड़ी का विष में कसौदी के पत्तों का सोरस तथा पत्रकल का प्रयोग करने से मकड़ी का विष उतर जाता है। इससे अगर आपको विषैले कीड़े, मकोड़े, सर्प, बिच्छू काट लिया हो तो आप इसके प्रयोग कर सकते हैं। इसके ज़्यादा नुकसान नहीं है दोस्तों, और हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा इसका औषधि गुण है। और वीडियो इसी तरह पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
और दोस्तों, इसका जो आप देख सकते हैं, इसके जो फली है, इसका जो पत्ती है वो ज़्यादा चौड़ा है और लंबा नहीं है, लेकिन तो इसका जो फूल है वो पीला कलर का बहुत ही आकर्षण होता है और हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा इसका औषधि गुण है। तो दोस्तों, इसका औषधि के बारे में अगर आपको पूरी भी जानकारी हो गई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इसी तरह वीडियो पाने के लिए अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर कीजिए। तब तक मिलते हैं दोस्तों दूसरी वीडियो में।